हम्म हम्म
तो ये जो इनसिक्योरिटी है Hansaji, जो कि कई बारी office politics में आ जाती है या घर की पॉलिटिक्स में आ जाती है, क्या वो हेल्दी है?
हम्म। या पॉलिटिक्स हर जगह है। हमें भी थोड़ा बहुत तो करना पड़ेगा जहाँ तक पॉलिटिक्स का सवाल है। थोड़ा बोल बोलना आना पड़ेगा, सिर्फ बोलना बड़े प्यार से, बड़े मज़े से। ये सारे जानवर इंसानों में भी तो भरे पड़े हैं ना। <laughs> हर इंसान में आपको कुछ मिल जाएगा।
<laughs> मूड खराब हो तो क्या खाना चाहिए जिससे मूड रिफ्रेश हो जाए?
मूड खराब में लोग या तो दारू पीते हैं या सिगरेट फूकते हैं और ज़्यादा गड़बड़ करते हैं।
हाँ, सबसे पहले तो सिगरेट फूकने लोग चले जाते हैं।
मैं बहुत ही बुरा लगता है मेरे को, कभी कभी लगता है नीचे उतर के एक चाटा लगा दूं।
POV POV with Anu. With Anu.
तो आज point of view with Anu में कोई ऐसे बहुत ही स्पेशल गेस्ट हमारे साथ जिनका नाम actually is synonymous with yoga. In fact जीवन को किस तरह से 360 डिग्री हेल्दी तरीके से जीना है, खूबसूरती से जीना है, उसको वो बहुत ही अपने सरल शब्दों में एक्सपर्ट गाइडेंस देते हुए हमें समझा देती हैं। The latest Instagram viral sensation doctor Hansaji Yogendra हमारे साथ। नमस्कार डॉक्टर Hansaji, बहुत बहुत खुशी हो रही है आपको यहाँ पे मिलके।
नमस्कार नमस्कार।
आपकी फैन फॉलोइंग देखिए हमारे यहाँ ऑफिस में सब आपकी कोई ना कोई एडवाइस किसी ना किसी तरीके से, चाहे वो रिलेशनशिप के ऊपर हो, yoga पर हो। इनफैक्ट मैं, मैंने आपकी जो रील देखी थी वॉज ऑन इंडोर गेम्स, जो मैं अपने बेटे के साथ खेल सकती हूँ, you know.
जी। ओ वो
<laughs> So thank you so much for being here. Welcome to Radio City.
it's my pleasure, I love it.
Thank you, thank you so much for coming. Hansaji, आप डायरेक्टर ऑफ yoga इंस्टीट्यूट हैं, president of India Yoga Association.
जी।
So yoga आपके uh, जीवन का हमेशा से हिस्सा रहा है।
hmm, जी।
इनफैक्ट आपने बहुत ही खूबसूरत तीन किताबें भी लिखी हैं, one of which is on yoga, another one is seven rules to reset your mind and body for greater wellbeing, और तीसरी किताब है the Sattvic kitchen.
हम्म, that's right. Food, yes.
It's all related to food.
<laughs>
So ऐसा लग रहा है कि mind, body, heart, soul सभी का कनेक्शन है एक्चुअली।
बिल्कुल, yoga यही तो सब है। Yoga deals with body, mind, emotion, intellect, interpersonal, and then we go still deeper into ourselves.
hmm, ji,
When we go find out our own self deeper, you find that we are made up of body, mind, and soul.
Right.
That soul part which is within us can give you all the direction, can give you lots of energy, can give you clarity in mind. So being in touch with your soul becomes the prime thing for anybody in life. And that art you have to learn. Person has to learn how to go ahead.
तो तो ये जैसे आपने कहा कि योग जो है जिसकी हम बात करते हैं, इंडिया से ही शुरू हुआ, and like you said one needs to connect with oneself as far as you know connection with the soul is concerned.
जी जी। Right.
आप जाने कि आपकी आत्मा क्या है।
जी जी।
तो does Greater well-being relate itself to this particular thought?
Yes, yes, yes. What happens is every human should remember that every human is different, sample by itself.
Hmm.
मैं तो हिंदी में हंसते हंसते कभी कहती हूँ कि हम सब एक एक नमूना है।
अच्छा। <laughs>
God has not made any other variety like us.
Right.
Everyone is unique. Now I'll have to find out, no, for myself that what type of body I have. What type of body I have, because my childhood, my upbringing, my impressions in life, all that counts, no, when I uh, live my life.
Hmm.
But I should know what are the plus in my personality, what are the minus, what type of mind I have.
Ji. जी।
देखिए देखिए आप देखोगे कि अभी कभी कोई आदमी को टेंशन आता है, टेंशन तो आना ही है आज की दुनिया में, तो किसी को टेंशन अगर ज़्यादा आ गया तो लूज मोशन हो जाता है, किसी को टेंशन आ गया तो ब्लड प्रेशर चढ़ जाता है, किसी को टेंशन में हेडेक आ जाता है, किसी को टेंशन में सर्दी खांसी हो जाती है, किसी को टेंशन में बुखार आ जाता है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
There are various ways in which different people react to different tension.
hmm. Right.
I'll have to find out what is my personality, क्या चीज़ से मुझे टेंशन आता है, और फिर क्या होना चाहिए कि अगर मुझे टेंशन की वजह से सर्दी खांसी होती है तो I have to strengthen my respiratory system.
Hmm.
Yoga बताता है कैसे अपने आप को स्ट्रांग बनाओ, तो वो वीक एरिया ठीक हो जाना चाहिए। नो वीकनेस बॉडी में रहनी ही नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
या मेरा प्रेशर ऊपर चढ़ जाता है तो I should know how to see that I don't you know eat such food so that I block my arteries or thicken my arteries, or I do certain things to see that I bring my pressure down.
hmm. Ji.
I have to learn this. So ये सारी चीज़ें हैं। तो yoga teaches you how to live life. And life, हम जो योग इंस्टीट्यूट में हम जो सिखा रहे हैं, बेसिक चीज़ जो योग की है वो है योग फॉर हाउस होल्डर्स।
हम्म। जी।
साधु सन्यासियों के पास तो बहुत टाइम है, वो गलतियाँ करे कुछ भी करे वो मैनेज करे। हाउस होल्डर्स के पास कहाँ वक्त है हमारे पास।
जी।
और कैसे हम अगर गलतियाँ ऐसे करते रहेंगे और सफ़र ही करते रहेंगे तो उसमें से निकलेंगे कैसे? तो बहुत ज़रूरी है कि हमको ये थोड़ा थोड़ा सीख ही लेना चाहिए कि कैसे हैंडल करना।
जी।
और उसके लिए पहला रूल जो स्पिरिचुअलिटी में है वो कहता है नो दाई सेल्फ, अपने आप को पहचानो। Type of body, type of mind, the way in which you think. जब आप अकेले हो तब कैसा सोचते हो, जब आप लोगों के साथ में हो तब कैसा सोचते हो, जब आपको कुछ परफॉर्म करना हो तो क्या विचार आते हैं। You should know and you should see that you always remain positive.
ji. हम्म।
सोचना तो आपके हाथ में, दुखी होना तो दुखी हो लो, वैसे भी ज़िंदगी बीत जाएगी <laughs> और मस्त रहना हो आनंद से तो वैसे भी ज़िंदगी बीत जाएगी।
अब आपकी बात तो बहुत सही है और ये बात हर कोई जानता भी है। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि हम लोगों के जीवन में चाहे वो रिलेशनशिप्स हों या जैसे कि आपने कहा जहाँ आप सात से आठ घंटा गुजारते हैं तो you know काम का जो हमारा रिलेशनशिप रहता है। तो ये जो इनसिक्योरिटी है Hansaji, जो कि कई बारी office politics में आ जाती है या घर की पॉलिटिक्स में आ जाती है, तो तो उसको उस वो क्या वो हेल्दी है?
हम्म हम्म। या पॉलिटिक्स हर जगह है।
फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट क्या वो हेल्दी है?
देखिए ऐसी वैरायटीज़ हैं हमारे आसपास। एक ही परिवार में देखोगे कोई बड़े सॉफ्टली बात करेगा, कोई बोलता ही नहीं है, कोई चिल्ला के ही बोलेगा, कोई पॉलिटिक्स खेलेगा, कोई आराम से झूठ बोल देता है।
हम्म। हम्म।
उसको पूछो कहाँ गए थे, वो सच बोलेगा भी नहीं, क्यों पूछ रहे हो, मत पूछो, क्योंकि वो झूठ बोलने वाला व्यक्ति।
हम्म सही बात है।
ऐसे सब व्यक्ति को आइडेंटिफाई करना आना चाहिए हमको, कौन क्या है।
हम्म।
जैसे मैं कहती हूँ जानवरों को हमने कैसे एक्सेप्ट किया है, ये गधा है, ये घोड़ा है, ये बिल्ली है, ये कुत्ता है, <laughs> उनकी भाषा एक्सेप्ट कर ली, उनके स्वभाव, वो क्या खाते पीते वो एक्सेप्ट कर लिया।
<laughs>
हम तो नहीं कहते कि सब एक ही तरह का खाओ और सब एक ही, सब अलग अलग है, हमने एक्सेप्ट कर लिया उनको, मगर हम इंसानों को नहीं कर पा रहे।
हम्म।
<laughs> और इंसानों को कौन क्या है, ये सारे जानवर इंसानों में भी तो भरे पड़े हैं ना। <laughs> हर इंसान में आपको कुछ मिल जाएगा। <laughs> जानवर। तो ये समझना पड़ेगा। अब ये पॉलिटिक्स तो खेल रहा है, वो वो जाने, उसके कर्म जाने। आपको अगर लगता है कि एक पॉलिटिकल आदमी आपके ग्रुप में है और वो आप पहुँचे बॉस के पास, उसके पहले वो पहुँच जाता है कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, उसने तो मेरी फाइल लेके और बता देगी इस बॉस आपको।
हम्म।
अगर आपको दिखता है ऐसा वातावरण है तो आपको थोड़ा एक्टिव बनना पड़ेगा, थोड़ा समझदार बनना पड़ेगा कि आप जो भी कर रहे हो लिख लिया है और वो पेपर बॉस के टेबल पे पहुंच गया है।
करेक्ट।
हाँ, कि जिससे बॉस जानते हैं आपने क्या किया, फिर भले वो आके कुछ भी करे। ये सब तरीके हैं।
जी।
या उसके ऊपर का बॉस है उसके साथ कुछ वो हो, यानी कहीं ना कहीं हम चुप बैठ के सहन कर लें ये तो सही नहीं होगा। हमें भी थोड़ा बहुत तो करना पड़ेगा। जहाँ तक पॉलिटिक्स का सवाल है, थोड़ा बोल बोलना आना पड़ेगा, सिर्फ बोलना बड़े प्यार से, बड़े मज़े से, नहीं तो यूं मिस्टेक निकालेगी तो चिल्लाता है, ये तो इसने ये बोल दिया वो बोल दिया।
हम्म हम्म।
तो ये सब कब होगा? जब आप योग लाओगे अपने जीवन में, क्योंकि योग हमेशा मन को सही स्थिति में रखने की बात करता है। कुछ भी हो जाए, अप्स एंड डाउन्स, डेथ हो गई, बर्थ हो गया, ये हो गया, वो हो गया, मगर आप क्यों डिस्टर्ब हो रहे हो? ये सब तो जीवन में होता ही रहेगा।
जी।
लाइफ को देखो, बट आँख खोल के दुनिया में कि दुनिया में क्या-क्या हो रहा है वो देखो, क्योंकि थ्रू आईज, फिर हम योग में कहते हैं पांच ज्ञानेंद्रिय हैं जिसके थ्रू हम ज्ञान प्राप्त करते हैं।
हम्म। जी।
तो हमारी आंखें हैं जिसके थ्रू हम नॉलेज प्राप्त करते हैं, कान है जिसके थ्रू सुनते हैं, नॉलेज प्राप्त होता है।
हम्म।
ये सब ज्ञानेंद्रिय, स्किन, स्किन से ज्ञान प्राप्त होता है, गर्मी सर्दी ये वो समझ आती है, है ना। तो ये सारे ज्ञानेंद्रिय हैं और जो भी हम ले रहे हैं वो लो, लेकिन बुद्धि से उसको एनालाइज करो।
करेक्ट।
तो ये सब चीज़ें हमको करना आना चाहिए।
फैंटास्टिक।
मैं हमेशा कहती हूँ ना, थोड़ा सोचो फिर एक्शन करो।
करेक्ट।
देखिए Yoga Shastra तीन सब्जेक्ट से बना है। एक तो है psychology, जो हम अभी तक बात कर रहे हैं, कैसा सोचना चाहिए कैसा नहीं सोच।
जी।
दूसरा है philosophy, philosophy योग की ये कहते हैं।
हम्म।
और तीसरा है technology, जो बहुत पॉपुलर है, आसन, प्राणायाम, meditation, क्रिया, बंधा, मुद्रा, ये सब technology है योग की।
जी।
philosophy क्या कहती है कि भाई आप जो भी करो सोच के करो, क्योंकि आप जो भी एक्शन करोगे उसका असर आप पर ही आने वाला है। As you sow so shall you reap.
hmm.
आपने आम डाला तो आम ही उगेगा, वहाँ नारियल नहीं उग सकता, जो डालोगे वो मिलेगा।
जी।
आपने चिल्ला के बात की, आपको भी कोई चिल्लाने वाला मिलेगा ही, हंड्रेड परसेंट गारंटी।
हम्म।
हर कर्म आपको उसका असर दिखाएगा, हर कर्म, कोई कर्म वेस्ट नहीं होता। और हम लोग बहुत बिजनेस माइंडेड लोग होते हैं तो बोलेंगे कि एक अच्छा कर्म कर दिया, एक बुरा कर्म कर दिया, दोनों फिट्टूस हो जाएंगे।
<laughs> Plus into minus is equal to even.
<laughs> वो नहीं चलेगा।
Plus into minus is equal to minus, math के हिसाब से तो यही फॉर्मूला है।
प्लस प्लस का प्लस इफेक्ट होगा, माइनस का माइनस इफेक्ट होगा, नलीफाई नहीं हो सकते।
माइनस का माइनस इफेक्ट होगा। जी।
तो ये याद रख के हम सही कर्म करें। क्यों नहीं हम प्यार से बात कर सकते? कोई आपको गाली भी देनी हो ना तो प्यार से दे सकते हैं। <laughs> कंट्रोल, कंट्रोल, समझदारी, तो वो सब कुछ हो सकता है।
<laughs> जी।
तो ये philosophy कहती है, कर्म थियरी पूरी सामने आती है। और तीसरा है technology. अब ये technology जो बहुत दुनिया भर में पॉपुलर हो रही है, आसन, प्राणायाम, meditation, क्या पॉपुलर हो रहा है आजकल, सब बैठे बैठे meditation का, क्रियाज, बंधाज, मुद्राज, ये सारी चीज़ें हैं, ये technology में आती है।
हम्म। जी। जी।
अब ये technology को इस तरह अपने जीवन में उतारो कि जिससे उसका फ़ायदा मन को सही स्थिति रखने में हो।
राइट।
आफ्टर ऑल हम जीते हैं हमारे मन की स्थिति के हिसाब से।
जी।
अच्छा मूड हो तो अच्छे ही विचार आएंगे और अच्छे कर्म भी करेंगे। कर्म हमको बांधते हैं मगर अच्छे कर्म तब करेंगे ना।
जी।
अच्छा खाना खाएंगे, सही सात्विक भोजन करेंगे तो फिर उसका असर सात्विक माइंड में होगा। तो उसके हिसाब से इसलिए पूरी किताब लिखी है सात्विक भोजन पे, क्योंकि समझना पड़ेगा आपको कि मूड खराब है तो क्या खा लेना कि जिससे मूड सही हो।
राइट। तो हाँ। हाँ। जी।
तो फिर वहाँ बात आती है फ्रूट्स खाओ, फ्रेश फ्रूट्स, मूड खराब हो तो फ्रेश फ्रूट जूस पियो, छाछ पियो, जो प्रोबायोटिक है तो डाइजेशन को थोड़ा सेटल करेगा।
जी। अच्छा।
नींबू पानी पियो, बहुत फ़ायदा करेगा।
जी।
ऐसी चीज़, खराब मूड में फालतू खाना मत खाओ। <laughs> पहले खराब मूड को ठीक करो, उसके लिए भोजन काम आता है।
हम्म। करेक्ट।
और कोई ऐसी चीज़ जो चबानी हो, जैसे अब खूब ही गुस्सा आ रहा है तो चलो एक गाजर का टुकड़ा चबा डालो।
तो भी। <laughs> हाँ।
<laughs> या मखाने थोड़े खा लो, ये बैलेंसिंग चीज़ें हैं।
ये मेरा एक सवाल था एक्चुअली कि मूड खराब हो तो क्या खाना चाहिए जिससे मूड रिफ्रेश हो जाए?
जी। ये यही यही सब चीज़ ये सब चीज़ें।
यही सारी चीजें हैं। तो सात्विकता हाँ।
अब मूड खराब में लोग या तो दारू पीते हैं या सिगरेट फूकते हैं और ज़्यादा गड़बड़ करते हैं।
सबसे पहले तो सिगरेट फूकने लोग चले जाते हैं।
मैं बहुत ही बुरा लगता है मेरे को, कभी कभी लगता है नीचे उतर के एक चाटा लगा दूँ। <laughs> इतना स्मार्ट दिख रहा है, इतना इंटेलिजेंट दिख रहा है और फालतू में सिगरेट पी रहा है, उसको कुछ और करना नहीं आता। मैं कहती हूँ ऐसे लोगों को जो सिगरेट फूंक रहे हैं वो क्यों नहीं सौंफ, अब ये बीजे बहुत काम आते हैं, ये बीज खाने में, जैसे सौंफ है, सफ़ेद तिल है, तिल तिल गुड़ के लड्डू बना लो, जो महाराष्ट्र में तो बहुत पॉपुलर, तिल गुड़ घ्या गोड़ गोड़ बोला, क्यों नहीं एक तिल गुड़ खा, तिल की चिक्की खा ली, मूंगफली की चिक्की खा ली, ये सब मूड अपलिफ्ट करने की चीज़ है, क्योंकि प्रोटीन, हाई प्रोटीन इसमें है, हाई फाइबर्स इसमें है, तो यूँ भी पेट के लिए अच्छा है, डाइजेशन के लिए अच्छा है और उसका सीधा असर मूड पर अच्छा होता है, और स्वीट हो तो अच्छा ही होगा।
हम्म। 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 जी। जी। जी, बहुत पॉपुलर है। हाँ, गोड बोड बोला। करेक्ट। ये बात सच है।
तो ऐसी चीज़ें रखो, नहीं कि चॉकलेट्स <laughs> और केक्स और पेस्ट्रीज या बिस्किट, वो ठीक है कभी कभी खा लेना, मगर अपने आप को सही स्थिति में रखने के लिए ये सब चीज़ों का फ़ायदा लेना चाहिए खाने खाने का।
हम्म। जी।
As you eat so is your mind, जैसा खाओ अन्न वैसा होवे मन, जैसा मन वैसे विचार, वैसे कर्म, वैसे आचरण, वैसा इफेक्ट।
करेक्ट। जी।
सात्विक भोजन में काफ़ी एनर्जी मिल जाती है, क्योंकि उसको पचाने में शरीर को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, क्योंकि पचाने में एनर्जी लगती है जो नहीं।
हाँ।
सात्विक भोजन फाइबरस फूड है, जिसमें फाइबर्स बहुत है। तो हमारी इतनी लंबी आंत है, उसमें से पास होता है ना खाना, तो कितनी लंबी आंत है, चौबीस फुट तो स्मॉल इंटेस्टाइन है हमारा, और आठ फुट लार्ज इंटेस्टाइन, यानी तीस फुट जितनी पाइपलाइन अंदर है हमारी, उसमें से खाना पास हो रहा है।
जी।
तो घास फूस फाइबर्स होने ही चाहिए खाने में, जो इनमें मिल जाते हैं। चिया सीड्स बोलती हूँ खाओ ही खाओ। चिया सीड यानी हम लोग जिसको सब्जा बोलते हैं, जो शरबत में डालते हैं, हाँ भिगो कर, हाँ।
जी। हाँ, ठंडक के लिए डालते थे पहले तो हमें उसी के लिए कहा जाता था।
तो ठंडक तो एक ही चीज़ है, क्योंकि ठंडक यानी वो आसानी से पचने वाली चीज़, लेकिन फाइबरस है वो और स्मूथ है, आराम से पास हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो वो चिया सीड, सौंफ, मैं तो हर व्यक्ति को कहूँगी कि खाना खाने के बाद सौंफ खा लेनी चाहिए।
सौ।
ये सारे सिगरेट पीने वालों को मैं कहूँगी कि खाना खाने के बाद पहुँच जाते हैं बाहर फूकने को ना, शायद पहले नहीं फूकते, बाद में फूकते हैं, शायद पूछ, हाँ।
<laughs> हम्म। ऑलवेज आफ्टर फूड.
तो फिर अगर वो मुंह में सौंफ इतना इतना भर लेवें और चबाते रहें, बहुत अच्छा रहेगा।
हम्म।
और बीच बीच में तुलसी के पत्ते भी खा लें। Tulsi is antidote for cancer.
हमारे हर्ब्स बहुत काम के हैं, तुलसी जेब में रखा करो <laughs> और ये थोड़ा चबा लिया, सौंफ चबा लिया, सौंफ को क्रिस्प करके बड़ा टेस्टी लगता है, फिर वो खाने की मर्ज़ी नहीं होगी, स्मू-, फूंक, फूंकने की मर्ज़ी नहीं होगी, मगर मन से तो नक्की करना पड़ेगा कि मुझे ये छोड़ना है, ये आदत तो नहीं डालनी।
जी।
कोई भी ऐसी चीज़ की आदत मत डालो, अच्छी चीज़ की आदत डालो। तो मैं कहती हूँ कि जैसे ही आप सो के उठते हो, बेड में ही, आपके पास समय नहीं है ज़्यादा धड़ाधड़ तैयार होके भागना है, है ना, बेड के ही अंदर क्यों नहीं ज़रा लंबे सांस ले लिए, ये technology, body को थोड़ा खींच लिया, स्ट्रेच कर लिया, नो, इसको हम कहते हैं यष्टिकासन।
हम्म। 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 हम्म।
पूरा शरीर नीचे से पाँव, ऊपर से हाथ, पूरे शरीर को तनाव दे दिया, पैरों को मोड़ लिया, जरा पेट के पास ले आए, घुटने से मोड़ के, जिसको हम कहते हैं पवन मुक्तासन।
हम्म।
पैरों को जॉइन कर लिया नमस्ते की तरह, लेटे लेटे, क्योंकि आंखें भी बंद है आपकी, मगर शरीर की हलन चलन शुरू कर दो, क्योंकि अंदर के अवयव भी काम करना शुरू करेंगे।
जी।
इसलिए वो तो ये छोटा मोटा, और थोड़ा सांस पेट से ले लिया, सांस अंदर लो पेट ऊपर आ रहा है, सांस छोड़ो पेट अंदर जा रहा है, आराम से, बहुत बहुत आसान है, हर व्यक्ति कर सकता है। इतना तो सवेरे बेड में कर ही लेना चाहिए, एक आदत ही डाल दो। फिर आँख खोलो, जरा बारी के बाहर देखो, आप किस किस दुनिया में हो, आप अकेले नहीं हो, सब कुछ है, आकाश है, पेड़ पौधे है, सूरज चांद है, ये भी देखो।
फैंटास्टिक। जी।
और इस तरह आप एक पॉजिटिव महसूस करो कि वाह, हम्म, नहीं तो लोग बंद रूम में रहते हैं आजकल एसी लगा के। मैं तो बोलती हूँ बाबा एसी भले लगाया हुआ हो, लेकिन एक बारी तो खुली रखा करो <laughs> बाहर की दुनिया के साथ, प्रकृति के साथ संबंध जोड़ना है।
थोड़ी सर्कुलेशन हो जाए।
सर्कुलेशन तो एसी में भी हो जाएगा, प्रकृति के साथ संबंध जोड़ना है, वहाँ रिलैक्सेशन मिलता है।
हम्म।
नेगेटिव नेगेटिव लोग भी अगर प्रकृति के साथ जुड़ते हैं ना, पेड़ पौधे फूल, अरे इतने सुंदर कलर है फूलों की, जरा लेके सूंघो तो सही, फूल उग रहे हैं मगर ध्यान ही नहीं, हम तो धड़ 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 भाग रहे हैं। थोड़ा सा ये करना जरूरी। तो सवेरे ये कर लो जो मैंने बताया बेड में, और फिर अंदर से ही पुश आएगा कि भाई पेट खाली करना है, क्योंकि अंदर एक्टिविटी शुरू हो गई।
हम्म।
सीधा एक से दो ग्लास गुनगुना पानी पीना बहुत ज़रूरी है। घर में सबको आदत डालो इसकी, हर एक व्यक्ति को, उससे इवन स्किन सही रहेगी, हाँ, वो सलवल कम पड़ेगी क्योंकि हाइड्रेट स्किन भी होती है, बाल उससे अच्छे रहेंगे, वो तो एक्सटर्नली तो अच्छा रहेगा ही, इंटरनली कॉन्स्टिपेशन कभी नहीं होगा, ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा, हार्ट अटैक्स नहीं आएंगे <laughs> अगर ये सब अच्छी आदत डाली तो, क्योंकि बहुत फ़र्क पड़ जाता है और क्लैरिटी आ जाएगी, you know mind भी क्लियर हो जाएगा क्योंकि अंदर से एक्टिविटी शुरू हो गई।
राइट। जी।
तो ये सवेरे सवेरे करना ज़रूरी है, और सवेरे ये किया तो एनर्जी लेवल बढ़ जाता है।
करेक्ट। जी।
आपने लंबा सांस लिया है, स्काई देखा है, ये सब किया है, और उसके बाद में नाश्ता, फिर चलना, चलना ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है।
राइट। चलना ज़रूरी है। जी।
जिनको डायबिटीज़ वगैरह है उनको तो 45 मिनट चलना चाहिए सवेरे, और जिनको नहीं वो कम से कम 20 मिनट तो चल लें, 20-30 मिनट।
<laughs>
चलो, अब आप बाहर जाना शायद मुमकिन ना भी हो तो घर में ही चलते रहो।
करेक्ट।
ये रूम काफ़ी बड़ा है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से वहाँ चलते रहने का।
इनफैक्ट Hansaji आपको जान के खुशी होगी, खैर आपके तो जितने भी आपने बातें बोली ये मैं सुबह करती हूँ।
अच्छा,
और दूसरी चीज़ हमारी पूरी जो पूरी टीम है, दे आर वेरी कॉन्शियस।
टीम है जी, हाउ स्वीट, मुझे इसीलिए बड़े फिट दिख रहे हैं यहाँ सब।
तो हम लोग सब खाना खाने के बाद, हाँ, सब खाना खाने के बाद सब वॉक करते हैं। किसी का कुछ भी मतलब वो हो, हर कोई बात करता करता भी वहीं आसपास में वॉक करता हुआ नजर आ जाता है।
How sweet, how sweet.
बट
अब ऑफिस में आप बाटली भर के सौंफ, क्रिस्पी सौंफ ला के रख दो, तो ये सौंफ मुंह में चबा लेंगे और बहुत अच्छा भी रहेगा, डाइजेशन तो अच्छा हो ही जाएगा, सब अपने जेब में बहुत ही अच्छा रहेगा।
हम्म, हाँ, होगा ही। But this is one very important thing. जी
और काली तिल, सौंफ के अंदर तिल भी डाल दिया गया हो तो वो बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशन तो मिलेगा ही, डाइजेशन और सब कुछ बहुत अच्छा हो जाएगा।
जी। हम्म।
Radio City, रग रग में दौड़े सिटी।